सो हे गाइस कैसे आप सब लोग? आई होप आप सब बढ़िया होंगे। तो मैं आ गया हूँ एक ट्रेंडिंग रील के साथ और तो ये जो आपने सीन चेंज होने वाली वीडियो देखी होगी इस टाइप की, आपने देखा होगा कि ऐसी वीडियो बहुत ज़्यादा वायरल होती है। तो आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि ये वाले जो इफेक्ट्स हैं, ये कैसे बनाएँ। तो चलो वीडियो को करते हैं शुरू।
तो सबसे पहले आपको वीएन में अपनी वीडियो इंपोर्ट कर लेनी है और जहां भी आपको ऑब्जेक्ट चेंज करना आपको वहां पे जाके फ्रीज के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। अब जहां से हमने उस ऑब्जेक्ट को फ्रीज किया है वहां पे फुल स्क्रीन करके और उसका ले लेना स्क्रीनशॉट। उसके बाद जाना आपको किसी भी ब्राउज़र में और वहां पे जाके सर्च करना है अडोबी फायरफ्लाई। जो पहली वेबसाइट आएगी इस पर करना है क्लिक और इसके अंदर आपको कर लेना है साइन अप। साइन अप करने के बाद आपको नीचे थोड़ा सा स्क्रॉल करना है और आपको ये ऑप्शन दिख रहा होगा जनरेटिव फिल, इस पर कर देना आपको क्लिक। इस पे क्लिक करने के बाद आपके पास ऊपर ऑप्शन आएगा अपलोड इमेज, उस पे करना है क्लिक और यहाँ पे जो आपने स्क्रीनशॉट लिया था वो यहाँ पे ऐड करना है। अब आपको ये थोड़ा सा कंफ्यूजिंग लग रहा होगा, लेकिन आपको कुछ नहीं करना, जो आपका ऑब्जेक्ट है और अपनी उंगली को आपको समझना है ब्रश। तो पूरे जो ऑब्जेक्ट है, जैसे मेरे ये बाइक है तो इस पे पूरी पे ब्रश मार देना आपको सिर्फ, और यहाँ पे कुछ भी लिख देना like super bike, old bike, जो भी अच्छा लगे वो यहाँ लिख देना आप। और नीचे ये आपके पास बहुत सारे ऑप्शन दे देगा, आपको उसमें से कोई भी सिलेक्ट करना है। इमेज सेलेक्ट करने के बाद ऊपर डाउनलोड का ऑप्शन होगा, इस पे क्लिक करना और यहाँ से अपनी इमेज डाउनलोड कर लेनी है। आपको ये प्रोसेस टोटल छह बार तो मिनिमम करना ही है और बाकी आपकी मर्जी है, आप जितना कर सके उतना आप कर लेना। आई I mean mean, आपको छह फोटो यहाँ से डाउनलोड करनी है। अब वापस से आपको जाना है वीएन ऐप में और जहां से आपने वो फ्रीज किया था वहां पर इन छह की छह फोटो को ऐड कर देना और जो फोटो की ड्यूरेशन है वो मिनिमम कर देना, ड्रैग करके बिल्कुल जितनी मिनिमम हो सकती है उसको उतनी कर देना। और बाकी आप वीडियो में भी देख सकते हैं मैं कैसे कर रहा हूँ। अब आपको एक फोटो सेलेक्ट करना जो अभी भी डाउनलोड किया है, जो फर्स्ट वाला है उस पर क्लिक करना और मास्क पे जाना है और सर्कल वाला यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। और अब जो सर्कल का फेदर है उसको यहाँ से ड्रैग करके अपनी क्लिप के अकॉर्डिंग कर देना है। ऐसा ही प्रोसेस आपको हर एक क्लिप में करना है जो मतलब फोटो आपने इंपोर्ट किए थे। अब जहाँ पे लास्ट फोटो एंड हो रही है वहाँ पे जाना है और आप नीचे देखोगे कि जो फ्रिज वाली आपकी इमेज थी वो वहाँ उससे बड़ी है। तो आपको क्या करना है कि आपको एक कट लगाना है जहाँ पे वो क्लिप एंड हो रही है और जो बैक साइड की वीडियो है उसको कर देना है डिलीट। अब आप देख सकते हैं आपकी वीडियो रेडी हो चुकी है।
आई होप सो आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना और अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करना। तो मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए पीस आउट, जय हिंद, वंदे मातरम।